लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Horticulture Guruji चैनल को और लेटेस्ट हॉर्टिकल्चर लेक्चर्स की वीडियो के लिए बेल आइकन को दबाएं। अगर आप इस टॉपिक को हिन्दी में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट www.horticultureguruji.in पर जाएं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Hello students, this is lecture third of HORT 211 Production Technology for Vegetables and Spices. In this lecture we will discuss on classification of vegetables. Let's start. First one is, there are more than 240 plants in the world which are used as vegetables. लगभग 240 पौधों की प्रजातियां हैं जिनको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, सब्जी के लिए यूज़ किया जाता है। और क्लासिफिकेशन क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इससे उन पौधों की जो प्रकृति होती है, नेचर होता है, वो पता चलता है। दूसरा, उसका किसी स्पेशल प्लांट के साथ क्या रिलेशन है, मतलब दो सब्जियों का आपस में क्या रिलेशन है और क्या डिफरेंस है उन दोनों के अंदर, वो पता चलता है। ठीक है, और उनके अंदर संबंध भी स्थापित होता है। मतलब ये कह लो कि जैसे अब कुकर बिट्स कह देते हैं अपने, तो कुकर बिट्स एक ग्रुप हो गया, तो उनकी जो कल्चरल प्रैक्टिसेस होती हैं वो लगभग लगभग सेम होती हैं। अब सोलेनेसियस एक ग्रुप हो गया तो उनकी भी कल्चरल प्रैक्टिसेस सेम होती हैं। ठीक है, मतलब इनका ग्रुप बनाया जाता है, उसी हिसाब से इनको मतलब क्लासिफिकेशन करना जरूरी हो जाता है ग्रुप बनाने के लिए, जिससे अपने को पता चल सके कि इनकी कौन कौन सी कल्चरल प्रैक्टिसेस है वो बिल्कुल सेम है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहला है बोटनिकल क्लासिफिकेशन। बोटनिकल क्लासिफिकेशन में सबसे पहले प्लांट किंगडम। ठीक है, प्लांट किंगडम को चार कह लो कि डिवीजन के अंदर डिवाइड किया जाता है। पहली होती है थैलोफाइटा, ठीक है, जिसके अंदर फंजाई आ जाती हैं, लाइकन्स आ जाते हैं, एल्गी आ जाते हैं, यानी कि non vascular plants, high class के प्लांट्स। उसके बाद है ब्रायोफाइटा, ये भी नॉन वैस्कुलर जो प्लांट्स होते हैं वही उन्हीं का एक ग्रुप है जिसमें मॉसेज आ जाती हैं। फिर आता है पटेरिडोफाइटा, जिसमें वैस्कुलर फर्न्स आ जाती हैं। ठीक है, इसमें जो वैस्कुलर सिस्टम होता है डेवलप होता है। फिर है स्पर्मेटोफाइटा, इनमें भी वैस्कुलर सिस्टम वेल डेवलप्ड होता है, अच्छा विकसित होता है। इनको आगे दो सब डिवीजन के अंदर डिवाइड किया जाता है, जिम्नोस्पर्मई और एंजियोस्पर्मई। जिम्नोस्पर्मई के अंदर कोनिफर्स, साइकड्स आ जाते हैं, मतलब जो हाई एल्टीट्यूड पे उगते हैं ऐसे पौधे आ जाते हैं। और एंजियोस्पर्मई को आगे फिर दो क्लास के अंदर डिवाइड किया जाता है, मोनोकोटिलेडोनी और डाइकोटिलेडोनी।
ठीक है। और इन दोनों को भी आगे फिर फैमिली के अंदर डिवाइड किया जाता है, फिर जनेरा, स्पीसीज और बोटनिकल वैरायटी, ठीक है। फैमिली जैसे मान लो कुकरबिटेसी, जनेरा उसका कुकुमिस, फिर स्पीसीज सैटिवस, वैरायटी जैसे चाइनीज ग्रीन या कोई भी उसकी जो किस्म है, शीतल, ठीक है, ऐसे जो उसकी किस्में हैं उसी स्पीसीज की जो किस्में हैं। स्टार्ट करते हैं मोनोकोटिलेडोनी। इसमें क्या होता है कि जो वन सीड होता है वो हाफ होता है, ये कह लो कि एक ही दल पत्थर पाया जाता है, ठीक है। इसमें जो फैमिली आती है एमराइलिडिएसी, जिसको एलिएसी फैमिली भी बोल देते हैं। इसमें पहला जो प्लांट या वेजिटेबल आती है वो ओनियन, एलियम सेपा, प्याज, ठीक है। गार्लिक लहसुन होती है, एलियम सैटिवम, ठीक है। फिर leek, allium porrum. Second family है एरेकेसी, इसमें कोलोकेशिया आ जाता है, अरबी, कोलोकेशिया एस्कुलेंटा, ठीक है। तीसरी फैमिली है लिलिएसी, इसमें एस्पेरेगस आ जाता है, शतावर, एस्पेरेगस ऑफिसनेलिस। चौथी है डायस्कोरेसी, इसमें याम्स आ जाते हैं, डायस्कोरिया अलाटा, इसमें white yam, lesser yam, greater yam, ये सारे ही आ जाते हैं। वैसे ये फैमिलियां थी जो मोनोकोट की थी, ठीक है। उसके बाद है डाइकोटिलेडोनी के अंदर, जिसमें दो दल पाए जाते हैं, ठीक है। बीज में दो हाफ मतलब किया जा सकता है बीज को, दो टुकड़े होते हैं बीज के अगर उसका छिलका उतारा जाए तो ऊपर से, ठीक है। इसमें पहली फैमिली है चिनोपोडेसी, जिसमें बीट, चुकंदर, बीटा वल्गेरिस इसका नाम होता है, साइंटिफिक बोटनिकल नेम होता है। स्पिनच, स्पेंशिया ओलेरेशिया, पालक होता है, जनरली जो पालक अपने खाते हैं वो। उसके बाद है पालक, बीटा वल्गेरिस वैरायटी बेंगालेंसिस, ये भी पालक होता है, पर ये ज़्यादातर वैसे कह लो कि देसी पालक कहते हैं इसको, ठीक है। ये इसके पत्ते थोड़े से आ, कट लिए हुए होते हैं, उसके तो बिल्कुल शेप लिए हुए होते हैं, एक बिल्कुल सिमेट्री में होते हैं, पर इसके थोड़े से कट लिए हुए पत्ते रहते हैं। उसके बाद है कॉन्वोल्वुलेसी, जिसमें स्वीट पोटैटो शकरकंद आ जाता है, आइपोमिया बटेटस। फिर नेक्स्ट फैमिली है क्रूसीफेरी, जहाँ ब्रेसिकेसी फैमिली बोल देते हैं, इसमें ज़्यादातर कोल क्रॉप्स आ जाती हैं, ठीक है। ये एक ग्रुप है मान लो कोल क्रॉप्स का। Cabbage, Brassica oleracea variety capitata, cabbage पत्ता गोभी, ठीक है। कॉलीफ्लावर फूल गोभी, ब्रेसिका ओलेरेसिया वैरायटी बोट्राइटिस, पत्ता फूल गोभी का, ठीक है। नॉलकॉल, ब्रेसिका ओलेरेसिया वैरायटी गैंगिलोड्स।
नॉलकॉल होता है गांठ गोभी। Brussels sprout, Brassica oleracea variety gemmifera, turnip Brassica campestris variety rapa, mustard Brassica juncea, mustard मतलब राई, ठीक है। टर्निप होता है शलजम, रेडिश, रेडिश मूली, रेफेनस सैटिवस, ठीक है। उसके बाद चौथी फैमिली है इसमें कुकरबिटेसी, इसमें पंपकिन जो कद्दू है, कुकरबिटा मोस्चाटा, समर स्क्वैश चप्पन कद्दू, कुकरबिटा पेपो, कुकुम्बर खीरा, कुकुमिस सैटिवस, रिजगार्ड लूफा एक्यूटेंगुला, रिजगार्ड होता है धारीदार तोरई, झींगली तोरई, स्पॉन्ज गार्ड लूफा सिलेंड्रिका जो जनरली मार्केट में मिलती है तोरई, ठीक है। Snake gourd Trichosanthes cucumerina, bottle gourd Lagenaria siceraria, watermelon bottle gourd होता है लौकी, ठीक है, घिया भी इसी कुल में आ जाता है, इसी की एक फैमिली है, ठीक है। वाटरमेलन सिट्रुलस लेंटस, वाटरमेलन सारे शायद जानते ही हो, तरबूज। विंटर स्क्वैश कुकु कुकरबिटा मैक्सिमा, बिटर गार्ड करेला, मोमोर्डिका चरंटिया, ठीक है, बिटर गार्ड करेला। कंपोजिटी फैमिली जहाँ इसको एस्ट्रेसी फैमिली भी बोल देते हैं, इसमें लेटूस आ जाता है, लैक्टुका सेटिवा, ग्लोब आर्टिचोक आ जाता है, साइनारा स्कोलेमस, जेरूसलम आर्टिचोक आ जाता है, हेलियंथस ट्यूब्रोसस। यूफोरबिएसी फैमिली, इसमें टैपियोका या कसावा, मैनीहोट एस्कुलेंटा, लेग्यूमिनेसी फैमिली जिसको फैबिएसी भी बोल देते हैं, ठीक है, इसमें cluster bean, Cyamopsis tetragonoloba, Indian beans, hyacinthine bean, Dolichos lablab, lima bean, Phaseolus lentus, kidney, snap, French bean, rajma, ठीक है, फैसियोलस वल्गेर वल्गेरिस, काउपी जो चवला होता है, विग्ना साइनेंसिस, विग्ना उंगीकुलाटा भी लिखा हुआ रहता है कई बार साइंटिफिक नेम, ठीक है, विग्ना उंगीकुलाटा भी लिखा हुआ रहता है, sinensis, winged beans, Goa beans, Psophocarpus tetragonolobus, Psophocarpus tetragonolobus winged bean का, गोवा बीन का। मेथी जो फेनुग्रिक जो है, ट्राइगोनेला फोइनम ग्रेसम। मालवेसी फैमिली है, ठीक है, इसमें भिंडी आ जाती है, ओकरा, एबेलमोस्चस एस्कुलेंटम। सोलेनेसी फैमिली है, पोटैटो सोलेनम ट्यूब्रोसम, पोटैटो का नाम होता है बोटनिकल नेम आलू का। टोमेटो जो टमाटर है उसका सोलेनम लाइको सॉरी लाइकोप्रेस्कम एस्कुलेंटम, ये मेरे से गलत लिखा गया है, लाइकोप्रेस्कम एस्कुलेंटम है इसका नाम, ठीक है, टोमेटो का, tomato lycopersicum esculentum. Sweet pepper और कैप्सिकम मतलब शिमला मिर्च जो है उसका capsicum annuum variety grossum. Hot pepper chilli यानी कि जो सिंपल मिर्च हरी मिर्च होती है, capsicum annuum variety annuum. Brinjal बैंगन का सोलेनम मेलोनजेना। अम्बेलीफेरी जो फैमिली है इसे एपीएससी फैमिली भी बोल देते हैं। इसमें कैरेट, डाइकस कैरोटा गाजर, कोरिएंडर धनिया, कोरिएंड्रम स्टाइवम और सेलेरी, एपियम ग्रेवियोलेंसिस। सेकंड क्लासिफिकेशन है on the basis of part used, मतलब कौन से पौधे का भाग यूज किया जाता है उसके आधार पर। पहला है स्टेम, तने जिनके यूज किए जाते हैं, जैसे एस्पेरेगस है इसमें स्पीयर्स खाए जाते हैं, ठीक है, वो तने का ही एक भाग होता है। पोटैटो, आलू के अंदर भी जो खाया जाता है वो मॉडिफाइड स्टेम ही होता है, ट्यूबर। कोलरा भी, ये जो अपनी गांठ गोभी है, नॉल खोल है, उसके अंदर भी नोब खाई जाती है, वो भी स्टेम का मॉडिफाइड स्टेम ही है। लीव्स के अंदर मेथी है, पालक है, कोरिएंडर है, एमरेंथस है, स्पिनच है, कैबेज है। मतलब मेथी, पालक, धनिया, चुलाई, पालक और जो पत्ता गोभी है, इनके अंदर लीव्स खाई जाती हैं। फ्रूट्स के अंदर टोमेटो, टमाटर है, ब्रिंजल बैंगन है, ओकरा भिंडी है, पीज मटर है, बीन्स जितने भी होते हैं, बिंग बीन, गोवा बीन्स जो सारे वो। उसके अलावा वाटरमेलन, तरबूज, पंपकिन, कद्दू के अंदर चिल्लीज जो मिर्च है वो सारे फ्रूट हैं। फ्लावर्स के अंदर कॉलीफ्लावर, ब्रोकोली, ग्लोब आर्टिचोक, ये फ्लावर्स खाए जाते हैं इनके अंदर, ठीक है। कॉलीफ्लावर जो फूल गोभी है, ब्रोकोली भी एक फूल ही खाया जाता है, ग्लोब आर्टिचोक के अंदर भी फूल ही होता है। Underground portions, roots, beetroot, beetroot होता है चुकंदर, रेडिश मूली, कैरेट गाजर, रूट्स खाई जाती हैं अंडरग्राउंड पोर्शन के अंदर, पहला पार्ट है। उसमें ट्यूबर, ट्यूबर के अंदर पोटैटो, ट्यूबर अपने पोटैटो के खाते हैं। बल्ब, ऑनियन और गार्लिक के अंदर बल्ब होता है, प्याज और लहसुन के अंदर। कोरम, याम जो भी है आपके, white yam, lesser yam, greater yam, इनके अंदर अपने ज़्यादातर कोरम खाते हैं। राइजोम, टर्मरिक और जिंजर, हल्दी और अदरक के अंदर अपने राइजोम खाते हैं उनका, ठीक है। इमेच्योर सीड्स किसमें खाए जाते हैं? पीज और बीन के अंदर।
ठीक है, कच्चे बीज। वैसे ये कह लेना कि ये अंडरग्राउंड पार्ट के बाद का छटा है, ये उसका राइजोम के बाद ये अंडरग्राउंड नहीं है कि अंडरग्राउंड पोर्शन नहीं है, ये अलग से एक कैटेगरी है। इमेच्योर सीड्स किसमें खाए जाते हैं? पीज और बीन के अंदर कच्चे बीज खाते हैं, अपने पके हुए नहीं खाते। मेथड ऑफ कल्चर मतलब उनके जो कल्चर है उसके हिसाब से, जैसे पेरिनियल वेजिटेबल जो बहुवर्षीय हैं, जैसे एस्पेरेगस है, आर्टिचोक है, चॉप चॉप है, ठीक है, चॉप चॉप एक कुकरबिट है, मोरिंगा है, सहजना कहते हो जिसको, ईवी गार्ड है, ईवी गार्ड भी कुकरबिट्स है, पॉइंटेड गार्ड है, परवल बोलते हो, स्पाइन गार्ड है, ये भी कुकरबिट्स है एक। ग्रीन्स के अंदर कह देते हैं कि भाई ग्रीन्स जो है वो खानी चाहिए, जैसे स्पिनच है वो ग्रीन्स में आ जाता है, न्यूजीलैंड स्पिनच है, कले है, मस्टर्ड है, एमरेंथस है, चौलाई मतलब, और सरसों जो है, इनको ग्रीन्स के अंदर रखा जाता है। सैलेड क्रॉप्स जो वो सलाद के लिए यूज होती हैं, सेलरी, लेटूस, पर्सले, ठीक है, ये सैलेड क्रॉप्स हैं। कोल क्रॉप्स जो कोल ग्रुप से रिलेटेड है, ठीक है, इसके बारे में तुम्हें बाद में बताऊंगा कोल क्या होते हैं। इसका जो पेरेंट था उसके हिसाब से इनको कोल क्रॉप्स कहा जाता है। और ब्रेसिकेसी फैमिली के अंदर आती हैं, जैसे कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, ब्रोकोली है, ब्रुसेल स्प्राउट है, चाइनीज कैबेज है, नॉलखॉल गांठ गोभी है, मतलब ये सारे के सारे का एक ग्रुप है कोल क्रॉप्स का। रूट क्रॉप्स जड़ वाली फसलें, बीट रूट है, कैरेट, टर्निप, रेडिश, जो भी जड़ वाली फसलें हैं वो रूट क्रॉप्स कहलाती हैं। बल्ब क्रॉप्स जिनमें बल्ब्स खाया जाता है, onion, leek, garlic, shallot, Welsh onion, chive, ठीक है, ये खाए जाते हैं। ट्यूबर क्रॉप्स के अंदर potato, sweet potato, cassava, elephant foot yam. Elephant foot yam ये कह लो कि ये एक वैसे तो कोरम, ठीक है, पर इसको ट्यूबर में रखा जाता है क्योंकि अपने ट्यूबर के अंदर कोरम को काउंट कई बार कर लिया जाता है। पीज और beans, pea, beans, broad bean, lima bean, winged bean, cow cowpea, ठीक है, इसमें आ गए। सोलेनेसियस में टोमेटो, ब्रिंजल, चिल्ली, पेपर, इनको रखा जाता है। कुकर बिट्स में cucumber, watermelon, pumpkins, gourd, melons, वो इसी के अंदर आ जाते हैं सारे। इसके बाद है लाइफ साइकिल के बेसिस पे उनको क्लासिफाइड किया गया है। चौथा, जैसे एनुअल्स हैं, बाइनियल हैं और पेरेनियल हैं। एनुअल्स जो फर्स्ट ग्रुप है एनुअल्स, जो एनुअल्स होते हैं वो ये कह लो कि वार्षिक, जो अपना जीवन चक्कर एक सीजन के अंदर कंप्लीट कर लेते हैं।
ठीक है, ऐसी सब्जियों को इस ग्रुप में रखा जाता है एनुअल्स के अंदर। इसके अंदर ज़्यादातर सब्जियां आ जाती हैं, जैसे ब्रॉड बीन है, लिम्बा बीन है, वाटरमेलन है मतलब तरबूज, मस्क मेलन है, खरबूज, इंडियन स्पिनच जो पालक है वो, चाइनीज़ कैबेज है, टोमेटो है, ब्रिंजल, मतलब ज़्यादातर मैक्सिमम जो सब्जियां हैं वो इस ग्रुप में आ जाती हैं। फिर है बाइनियल, जिनका जीवन चक्कर दो सीजन के अंदर पूरा होता है। ठीक है, लाइफ साइकिल अपना दो सीजन के अंदर, ये कह लो कि द्विवर्षीय है, तो दो लाइफ लाइफ साइकिल दो सीजन के अंदर अपना पूरा करती हैं, दो मौसम के अंदर पूरा करती हैं। जैसे कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, टर्निप है, कैरेट है, पोटैटो है। इन सब्जियों के अंदर होता क्या है कि एक सीजन में तो ये वेजिटेटिव ग्रोथ करती हैं और दूसरा सीजन इनका रिप्रोडक्टिव फेज होती है। ठीक है, तो दूसरे सीजन में ये रिप्रोडक्टिव फेज को पूरा करती है, मतलब बीज से बीज तक की अगर बात की जाए तो ये बाइनियल है। वैसे तो ये अपने कैबेज उगा लेते हैं और और सब्जी आ जाती है, वो चीज़ नहीं, अगर इसको बीज से बीज तक, मतलब बीज उगाया है तो बीज ही बनाना है तो ये बाइनियल है। उसके बाद है perennial, those vegetable which complete their life cycle in more than two season. ठीक है, जिनके जीवन जो साइकिल होता है वो दो सीजन से ज़्यादा की ज़रूरत होती है। ये कह लो कि बहुवर्षीय होती हैं, एक बार प्लांट कर दी तो कई साल तक वो प्रोडक्शन देती हैं। जैसे आर्टिचोक है, इसके बाद एस्पेरेगस शतावर है, चौब चौब है, ड्रमस्टिक है, इसके अलावा पॉइंटेड गार्ड है, ईवी गार्ड है, ठीक है, कोसिनिया है। ये सब्जियां ज़्यादातर पेरिनियल नेचर की होती हैं, मतलब बहुत साल एक बार प्लांटिंग कर दी तो तीन चार साल तक ये चलती हैं। थर्मो क्लासिफिकेशन, थर्मो क्लासिफिकेशन मतलब उनको सीजन के हिसाब से, ये लोग भाई ठंडे मौसम की है, एक गर्म मौसम की है। तो कूल सीजन वेजिटेबल क्रॉप्स कौन कौन सी होती हैं? कोल्ड क्रॉप्स जितनी भी आती हैं, cabbage, cauliflower, Brussels sprout, broccoli, ये सारी root crops, radish, carrot, turnip, ये वाली बीट भी, सॉरी बीट नहीं। उसके बाद बल्ब क्रॉप्स, ठीक है, अनियन, गार्लिक, लेटूस, मेथी, पी जो मटर होता है, आलू, पोटैटो, विंटर स्क्वैश, ये सारी कूल सीजन है, मतलब ठंडे मौसम में उगती हैं। जहाँ अपने अपने एरिया के लिए कह लो कि ये रबी सीजन की फसलें हैं एक तरीके से, जो रबी सीजन में ठंडे मौसम में उगती हैं, जब अपने सर्दी पड़ रही होती है उस टाइम। उसके बाद है दूसरी वार्म सीजन की, जो गर्मी के मौसम में आती हैं या गर्म मौसम में उगती हैं। जैसे बीन्स हैं, मोस्टली बीन्स जो ज़्यादातर होते हैं वो गर्मी के मौसम में उगने वाले होते हैं। उसके बाद है ब्रिंजल, टोमेटो, चिल्ली, ये भी गर्मी की फसलें हैं। गार्ड्स, जितने भी कुकर बिट्स कह लो एक तरीके से, जितने भी कुकर बिट्स हैं लगभग लगभग वो सारे गर्मी के अंदर उगते हैं। ओकरा जो भिंडी है, कसावा है, समर स्क्वैश है, स्वीट पोटैटो, शकरकंद है, मतलब जाम है, ये सारे के सारे वार्म सीजन की फसलें हैं, गर्म मौसम की जरूरत होती है इनको, ठीक है। फिर है फोटो पीरियड के हिसाब से, दीप्ति कालिता के आधार पर कह लो हिंदी में, दीप्ति कालिता के आधार पर शॉर्ट डे vegetables जिनको दिन की अवधि कम चाहिए होती है, जैसे स्वीट पोटैटो है, ठीक है, शकरकंद है, इसको दिन की अवधि लगभग 10 घंटे से कम होनी चाहिए तो ये अच्छी सरवाइव करती है। लॉन्ग डे vegetables जिनको दिन की अवधि 12 घंटे से ज़्यादा हो, स्पिनच है, बीट है, चाइनीज़ कैबेज है, लेटोस है, रेडिश है, ये लॉन्ग डे वेजिटेबल है, इनको दिन की अवधि ज़्यादा चाहिए होती है। फिर है डे न्यूट्रल vegetables, जिन पे वेजि इनका क्या कहते हैं कि दीप्ति काल तक कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अगर डे लेंथ ज़्यादा है तो भी चल जाती हैं और कम है तो भी चल जाती है। जैसे टोमेटो है, स्क्वैश है, पंपकिन है, एस्पेरेगस शतावर है, पेपर पेपर है, ठीक है। ग्रोइंग सीजन के हिसाब से, मतलब उनका जो सीजन है उसके हिसाब से, जैसे खरीफ की है, रबी की है और समर वाली फसलें जिसको जायद कह देते हो। खरीफ वाली जितनी भी कुकर बिट्स बिटेसियस vegetables होती हैं, कुकर बिट्स होते हैं, वो सारे के सारे रेनी सीजन के अंदर ही अपनी लाइफ साइकिल पूरा करते हैं, तो वो खरीफ में आ जाते हैं। रबी रूट क्रॉप्स जितनी भी हैं, कोल्ड क्रॉप्स हैं, पोटैटो, लेटूस, ठीक है, वो सारी की सारी अक्टूबर से फरवरी के अंदर अपना लाइफ साइकिल पूरा करती हैं, अक्टूबर से फरवरी के अंदर, तो रबी season. Summer watermelon, musk melon जो हैं, यानी कि ये समर जो जायद की फसलें हैं, ये ज़्यादातर फरवरी से मई के अंदर कल्टीवेटेड की जाती हैं। फरवरी से लेकर ये कह लो कि मई तक इनको उगाया जाता है। मतलब तीन सीजन हो गए, ठीक है, खरीफ, रबी, समर। खरीफ में कुकर बिट्स आ जाते हैं और समर में भी कुकर बिट्स ही हैं, याद रखना, ठीक है। और जो रबी है उसके अंदर रूट वाली कोल क्रॉप्स, पोटैटो ये आ जाती हैं। Methods of raising, method of raising मतलब कि उनको किस हिसाब से उगाया जाता है। एक तो होती है डायरेक्ट सोइंग की जाती है जिनकी, मतलब सीधा फील्ड में बीज बो दिया वो चीज़। एक होती है जिनकी पहले पौध तैयार करते हैं नर्सरी में, फिर उनके बाद उसकी ट्रांसप्लांटिंग की जाती है। तो पहले डायरेक्ट सोविंग क्रॉप्स जिनकी सीधी फील्ड में बुआई करते हैं, ओकरा भिंडी है, कैरेट है, गाजर की रेडिश है, मूली, बीन्स है, ठीक है, पी है, गार्लिक है, इनकी डायरेक्ट फील्ड में बुआई करते हैं। ट्रांसप्लांटेड क्रॉप्स जिनकी ट्रांसप्लांटिंग पहले सॉरी नर्सरी तैयार करते हैं, फिर उसके बाद उसको ट्रांसप्लांट करते हैं मेन फील्ड में। Tomato, brinjal, chillies, cabbage, cauliflower, knol khol, ठीक है, इनकी पहले पौध तैयार करते हैं, फिर इसके बाद इनको ट्रांसप्लांट करते हैं।
Rate of respiration rate, sorry respiration, जो उनकी श्वसन दर होती है उसके हिसाब से। वैसे ये क्यों ज़रूरी होती है? क्योंकि जब अपने किसी चीज़ को स्टोर करते हैं, भंडारित करते हैं, तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत होती है कि पता होना चाहिए कि उसकी कितनी है रेस्पिरेशन रेट। तो अगर किसी की ज़्यादा है रेस्पिरेशन रेट तो वो जल्दी ख़राब होने वाली होती है, उसकी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। और जिनकी कम होती है रेस्पिरेशन रेट वो ज़्यादा लंबे टाइम तक स्टोर करके रखी जा सकती हैं। तो वेरी हाई जिसकी है, बहुत ज़्यादा कह लो कि रेस्पिरेशन रेट हाई होती है, ज़्यादातर लीफी वेजिटेबल की होती है, ये कह लो एस्पेरेगस है इसकी भी, ब्रोकोली है, पी है, स्पिनच है, यानी कि लीफी वेजिटेबल की हाई होती है। उसके बाद हाई, फिर दूसरा कैटेगरी की है उसने high, beans, lettuce, lima bean की हाई होती है। फिर मॉडरेट जो मध्यम सी होती है लगभग, चुकंदर है, बीट, कैरेट, गाजर की, सेलरी है, कुकुम्बर है, इनकी लगभग मध्यम सी होती है, मतलब उनसे और इन दोनों से बीच की कड़ी है। उसके बाद लो, जो ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके रखी जा सकती हैं, जैसे कैबेज है, स्वीट पोटैटो है, टर्निप है, इनकी थोड़ी ये कह लो कि रेस्पिरेशन रेट कम होती है। फिर बहुत ही कम होती है जिनकी रेस्पिरेशन रेट, जैसे ऑनियन है, पोटैटो है, पंपकिन है, एशगार्ड है, इनको तो ये कह लो कि जैसे आलू आपको पता ही है कितने टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, प्याज भी कर सकते हैं, जिनको बहुत लंबे टाइम तक स्टोर करके रखा जा सकता है उनकी एक और चीज़ है कि अगर अपने इस चीज़ को किसी चीज़ को ध्यान करके रखना हो कि भाई कौन से हाई में आ रहे हैं कौन से लो में आ रहे हैं, तो याद रखना जो जितनी ज़्यादा जल्दी ख़राब होती है, मुरझा जाती है चीज़, सब्जी ख़राब हो जाती है पड़ी हुई, उसकी उतनी ही ज़्यादा रेस्पिरेशन रेट जहाँ श्वसन दर होती है, ठीक है। और जितनी लंबे टाइम तक स्टोर रहेगी उसकी श्वसन दर उतनी ही कम होगी, ठीक है। अगर ज़्यादा रेस्पिरेशन रेट होगी तो ये कह लो कि उसमें ज़्यादा हीट पैदा होगी, ज़्यादा हीट पैदा होगी तो उसमें इथाइलिन ज़्यादा बनेगा और वो जल्दी ख़राब हो जाएगी। सिंपल सा फंडा है, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्सिंग। फोर्सिंग क्या होती है कि ऑफ सीजन के अंदर सब्जियों को उगाना, जब उनका कोई टाइम नहीं है तब उस टाइम में उसको कल्टीवेट करना। जैसे सर्दी की फसल है उगती है तो उसको गर्मी में उगाना, जब गर्मी वाली है उसको सर्दी के अंदर उगाना, वो चीज फोर्सिंग कहलाता है, ठीक है, उनको फोर्स करना। तो कूल फोर्सिंग vegetables है, कूल फोर्सिंग vegetables ऐसी सब्जियां जिनको कि अपने ठंडे उस टाइम की हैं, ठंडे टाइम की हैं और उनको गर्म सीजन में उगाना है, तो कूल फोर्सिंग vegetables जैसे एस्पेरेगस है, बीट रूट है, कॉलीफ्लावर है, सेलरी है, ये ज़्यादातर ठंडे मौसम में होती हैं, पर इनको अगर अपने चाहें कि ये गर्म सीजन में हुए उग जाएं, ठीक है, तो वो कूल फोर्सिंग। जैसे वार्म फोर्सिंग vegetables के अंदर beans, cucumber, brinjal, musk melon, pepper, tomato, ये गर्म सीजन की हैं और इनको ठंडे सीजन में उगाया जाता है या उगाने की कोशिश की जाती है, वो फोर्सिंग कहलाती है, ठीक है।
फिर है soil reaction pH, slightly tolerant मतलब एट से सिक्स पीएच वाली सब्जियां जो उगती हैं, मॉडरेट टॉलरेंट छः से पाँच पॉइंट पाँच पीएच पे जो उगती हैं, स्लाइटली टॉलरेंट फाइव पॉइंट फाइव से फाइव पॉइंट जीरो पीएच पे जो ग्रो करती हैं। तो स्लाइटली टॉलरेंट पहली पहली है जो एट से सिक्स पीएच पे है, जैसे asparagus, onion, cauliflower, broccoli, leek, cabbage, lettuce, musk melon, celery, मतलब ये ज़्यादा पीएच पे सर्वाइव कर लेती हैं, उग जाती हैं, ज़्यादा मिट्टी का पीएच है तो। तो दूसरी है मध्यम कह लो या मॉडरेट, इसमें है carrot, cucumber, brinjal, garlic, pea, chilli, radish, pumpkin, tomato, मतलब जो गाजर है, कुकुम्बर है, इनके लिए मध्यम पीएच होना चाहिए, एक नॉर्मल सी सोयल होनी चाहिए। तो कम पीएच है वो है हाईली टॉलरेंट, जैसे पोटैटो आलू के लिए, स्वीट पोटैटो है, शकरकंद के लिए भी कम पीएच चाहिए होता है, वाटरमेलन है ये भी कम पीएच पे उग जाता है, चिकोरी है, रुताब, रुबार्ब है, इनकी कल्टीवेशन कम पीएच पे भी हो जाती है। नेक्स्ट है रूटिंग डेप्थ। रूटिंग डेप्थ मतलब उनकी जड़ों की गहराई, जो जितनी ज़्यादा, जितनी रूट सिस्टम ज़्यादा डेवलप होगा वो उतना ज़्यादा गहरा होगा, ठीक है। जैसे शैलो रूटेड, जिनकी जड़ तीस से चालीस सेंटीमीटर की ऊंचाई तक ही रह जाती है, मतलब तीस से चालीस सेंटीमीटर में मिट्टी में ही होती है। जैसे ब्रोकली है, ब्रुसेल स्प्राउट है, कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, गार्लिक, लहसुन, लीक, लेटूस, ऑनियन, प्याज है, पोटैटो, आलू है, रेडिश, मूली है और स्पिनच, इनकी तीस से चालीस सेंटी जो सेंटीमीटर है वहीं इतने में ही जड़ होती है। मॉडरेट डीप रूट, जिसकी पचास से साठ सेंटीमीटर गहराई तक जड़ जाती है, मतलब साठ सेंटीमीटर तक गहरी होती है। जैसे चुकंदर है, कैरेट, गाजर है, खीरा, कुकुम्बर है, ब्रिंजल, बैंगन है, मस्क मेलन जो खरबूजा है, ठीक है, pea, pepper, summer squash, turnip, इनकी जड़ें ज़्यादा गहरी होती हैं शैलो रूटेड से। फिर है डीप रूटेड, जो बहुत ज़्यादा गहरी होती हैं, अस्सी से सौ सेंटीमीटर या इससे भी ज़्यादा गहरी रहती हैं, जैसे आर्टिचोक है, एस्पेरेगस है, क्लस्टर बीन है, काउपी है, French bean, lima bean, pumpkin, sweet potato, tomato, watermelon, इनकी जड़ें ज़्यादा गहरी होती हैं, ठीक है। Thank you.